सर अगला टॉपिक है हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम। सिक्योरिटी प्रीमियम बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से थ्योरी भी आ जाता है ये। सेक्शन 52 सबसेक्शन 2 कंपनीज एक्ट का, और लॉ में भी क्वेश्चन पूछा जाता है। सर सिक्योरिटी प्रीमियम जो है क्या होता है पहले तो ये देखते हैं। कोई भी कंपनी हो, जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल दिखाऊं ना, तो हर एक कंपनी का एक अपना फेस वैल्यू होता है। जैसे मैं सपोज करूँ, और एक रुपये पचास पैसे भी फेस वैल्यू होता है। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं रिलायंस शेयर फेस वैल्यू, ठीक है। अब देखो यहाँ रिलायंस शेयर्स तो ये आ रहा है, इसका फेस वैल्यू कहाँ दिखेगा भाई, कहीं ना कहीं तो बताएगा ये। आ, फेस वैल्यू, फेस वैल्यू, इसे टिक प्राइस भी बोलते हैं। वैसे शेयर्स आज की डेट पे उनतीस सौ तेरह रुपए का है, लेकिन इसका फेस वैल्यू, फेस वैल्यू लिखा है ना, हाँ, रिलायंस जियो लिमिटेड 500 करोड़ प्राइवेट लिमिटेड, अच्छा आर आई एल आ गया, फेस वैल्यू लिख लेते हैं। यहाँ देखो <clears throat> लिख रहे हैं यहाँ पे, अब यहाँ पे नाम नहीं आ रहा, फिर 1930 का ही था ना शेयर का प्राइस, 2900 था ना। ये करोड़ का कैपिटल है, फंडामेंटल्स आपका ये देखो आर आई एल करा है रिलायंस, तो रिलायंस का फेस वैल्यू कितना दिखा रहा है, फेस वैल्यू दैट इज 10 रुपए। अब आगे भी देख लेते हैं कहीं और कुछ दिख जाए हमें। दिख रहा है कितने का शेयर दिख रहा है ये, 2915, फेस वैल्यू कहीं दिख रहा है? चलिए देखते हैं, देखते हैं, अगली बार से आपको मैं दिखा दूंगा। ये सारी चीजें अलग अलग है। आगे फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट है, ये रहा फेस वैल्यू 10, यानी सर 10 रुपए का शेयर है और आज इस शेयर्स को आप खरीदोगे शेयर बाजार से ही खरीदोगे, ऐसा तो नहीं है मुकेश अंबानी के पास चले जाओ बोलोगे एक शेयर दे दो, आप तो शेयर मार्केट से ही खरीद सकते हो। तो आपको आज शेयर खरीदना पड़ेगा 2915 रुपए का। और इसका फेस वैल्यू कितने का दे रखा है हमारा, फेस वैल्यू आपने देखा अभी कि इसका फेस वैल्यू था कहाँ गया, ये रहा 10 रुपए। आप देखिए इसका फेस वैल्यू 10। अब जरूरी नहीं है कि हर शेयर का फेस वैल्यू 10 ही हो, 1 रुपए भी होता है। मैं आपको दिखा सकता हूँ 1 रुपए का शेयर का फेस वैल्यू। सर दिखाइए 1 रुपए शेयर का फेस वैल्यू आप, तो आइए।
आईपीओ में तो दस रुपए नहीं, दस रुपए फेस वैल्यू होता है, हम इशू कितने का करेंगे हमारी मर्जी है। आप, आपको फेस वैल्यू और देखिए, मैं दिखाता हूँ, टीसीएस का देख लेते हैं, टीसीएस फेस वैल्यू, ठीक है। अब देखो एक शेयर का प्राइस कितना है, चार हजार के आसपास है। इसका फेस वैल्यू कहीं दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है, इसी पे दिखेगा, पहले भी इसी पे थे ना, एक रुपये ही होगा इसका। कहाँ दिखा? हाँ? आपको, आपको फोन में दिख रहे हो क्या आप? अरे यार मैं बोल रहा हूँ यहाँ दिखे तो बताओ, यहाँ दिख जाएगा। कहाँ है भाई, मुझे नहीं दिख रहा, ये रहा। एक रुपए। तो अब इसका शेयर का फेस वैल्यू एक रुपए शुरू में नहीं था, शुरू में दस था, फिर इसने स्प्लिट कर करके कर करके हम आगे देखेंगे बोनस शेयर और स्प्लिट शेयर में तो एक रुपए, यानी एक रुपए का इसकी शेयर्स अगर खरीदोगे ना और कल के दिन कंपनी बंद हो जाती है और अपने एसेट्स बंटवारा करेगा, तो आज की डेट पे आप भले ही इसमें कितना लगा दो, उनतालीस सौ छियासठ रुपए आज आपने लगा दिए, लेकिन कंपनी ने बोला भाई बंद हो रहा है, सब एसेट्स वेसेट्स दे रहे हैं, तो आपके पैसे जो वापसी करने का टाइम आएगा तो सिर्फ आपको एक रुपए दिया जाएगा, क्योंकि एक शेयर की वैल्यू कितनी है, बाकी के एक्स्ट्रा पेमेंट आपसे चार्ज किए जा रहे हैं बोल के, ठीक है ना। तो हमेशा याद रखना शेयर्स का हमेशा एक ना फेस वैल्यू होता है, कोई भी फेस वैल्यू होता है। जैसे अभी आपने जनरली हम मान के चलते हैं दस, अब इससे महंगा आप बेच सकते हो, महंगा इससे आप बेच सकते हो। सर कितना महंगा आप करके बेच सकते हो, आपकी मर्जी है कि कितना। मैं मान लो बारह का भी बेच सकता हूं, मान लो मैं बीस हजार का भी बेच सकता हूं, मान लो मैं दो हजार का भी बेच सकता हूं, मान लो मैं पंद्रह का भी बेच सकता हूं, मान लो मैं पच्चीस का भी बेच सकता हूं। यानी इस दस रुपए से मैं एक्स्ट्रा का बेच सकता हूं। गवर्नमेंट ने बोला हुआ है भाई जितना भी तेरा मन करे एक्स्ट्रा बेचने का तू बेच लियो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, नो लिमिट। अब आपको एक शेयर का फेस वैल्यू और दिखाता हूं, एक शेयर का और दिखाता हूं। आप सोचोगे सर इतना भी हो सकता है, इतना तो आपका क्वेश्चन ही खत्म हो जाएगा। एम आर एफ, अरे कीबोर्ड तो है ही है इधर, मैं क्यों टाइप कर रहा हूँ। Face value, M R F face value. पहले तो एम आर एफ का शेयर देखो कितने का है, इकतालीस हजार का। इसका फेस वैल्यू देखो कहीं दिख जाए, यहीं देखते हैं, दस रुपये ही, दस रुपये। आप देखो दस रुपए का शेयर का फेस वैल्यू कितना है, एक लाख नहीं, दस रुपए का शेयर का फेस वैल्यू, फेस वैल्यू तो दस रुपए है, लेकिन उसकी वैल्यू कितनी है एक्चुअल में, एक लाख इकतालीस हजार। तो आप जितने मर्जी का, और भी शेयर्स बहुत सारे हैं जिसका देखोगे तो उसका वैल्यू, अ, करोड़ों में भी ऐसे कुछ होते हैं, लेकिन इंडिया के अंदर जो सबसे महंगा शेयर्स है ना वो ये वाला है एमआरएफ का। सबसे महंगे का मतलब ये मत समझना एक लाख इकतालीस हजार का है तो बहुत बड़ी कंपनी होगी, हमने तो रिलायंस सुना था तो ये इतना महंगा कैसे है, रिलायंस का तो तीन हजार का था, नहीं, ये नंबर ऑफ शेयर्स होते हैं सारे, मार्केट कैपिटल होता है। आपको ये धीरे धीरे जब फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट semester 4 में पढ़ोगे ना तो आपको पता चलेगा कि ये है क्या भला, इसको कैस, किस तरीके से ट्रीट किया जाता है। मेरा पर्पस है कि हम एक दस रुपए वाले शेयर को कितना ही महँगा करके बेच सकते हैं। गवर्नमेंट बोल रही है बेचो बेचो, हमें कोई मतलब नहीं है। अगर मैं एग्जाम्पल लूँ, अगर मैं सिंपल सी बात करूँ कि मेरा एक शेयर दस रुपए का है और अगर क्या मैं इसे पंद्रह रुपए में बेच सकता हूँ? बेच सकते हैं। पंद्रह रुपए में अगर मैं बेच दिया तो मैंने एक्स्ट्रा कितना लिया? एक्स्ट्रा मेरे जेब में पाँच रुपए एक्स्ट्रा आ गए। तो गवर्नमेंट ने बोला एक काम कर भाई, तेरे पास पंद्रह रुपए आए हैं, दस रुपए तू अपनी मर्जी से जो मर्जी कर, इस पाँच रुपए जो तूने एक्स्ट्रा लिए है ना इसको खर्च खर्च नहीं करना, खर्चा नहीं करना गवर्नमेंट कहता है। यानी आप पैसे सामने वाले से तो एक्स्ट्रा रिसीव कर सकते हो लेकिन इसे खर्च नहीं कर सकते। क्यों नहीं खर्च कर सकते? जो एक्स्ट्रा हम ले रहे हैं ना इसको हम अकाउंटिंग वर्ड में बोलेंगे प्रीमियम। आप सभी को पता है प्रीमियम एक्स्ट्रा के लिए लगाया जाता है, ठीक है ना। तो यानी जितना भी आप प्रीमियम पैसा वसूलोगे किसी से भी, किससे, यानी किसी भी शेयर होल्डर से, इन्वेस्टर से, उस पैसे को खर्च आपको नहीं करना है। अगर आपने खर्च किए तो माना जाएगा वायलेशन ऑफ द लॉ, आपने लॉ को तोड़ा है और आपकी कंपनी को पनिशमेंट दिया जाएगा। तो पहले तो आप समझो प्रीमियम क्या होता है और मैं बात क्या कर रहा हूं यहाँ पे प्रीमियम को खर्च ना करने का, ठीक है। तो ऐसे तो लगेगा यार मैंने आपसे दस के बदले मैंने आपसे पचास लिए, चालीस एक्स्ट्रा आए, तो उस चालीस का क्या फायदा जब हम उसका यूज ही नहीं कर सकते। यानी आपके पास कोई चीजें आ रही है और आप उसको पढ़ मतलब यूज ही नहीं कर सकते। मैं सिंपल सा एग्जांपल लूं कि आ, आप एग्जाम सेंटर में जाओगे और बैठोगे, लेकिन क्वेश्चन पेपर भी मिलेगा लेकिन आपको लिखने नहीं दिया जाएगा आंसर शीट, तो उसका कोई मतलब ही नहीं हुआ आपके सेंटर जाने में, आपको अटेंडेंस लगाने का क्या फायदा हुआ। तो सेम यहाँ गवर्नमेंट ने बोला, लेकिन गवर्नमेंट ने इन बातों को ध्यान में रखते हुए प्रीमियम का मतलब यहाँ पे क्या होता है सर, एक्स्ट्रा, और सिक्योरिटी का मतलब यहाँ पे है शेयर से। तो शेयर्स पे जो भी एक्स्ट्रा पैसा लिया उस पैसे को आप यूज नहीं कर सकते। लेकिन जब ये बातें बोली गई तो बहुत लोग परेशान हुए, बोले कैसा कानून बना दिया। तब गवर्नमेंट एक ये सेक्शन लेके आई 52 सबसेक्शन 2, इसको बोला चलो कहां कहां यूज कर सकते हो हम वो बता देते हैं। यानी यूज कहां करना है सिक्योरिटी प्रीमियम को, सेक्शन 52 सबसेक्शन 2 बताता है हमें। सिंपल सा utilization of security premium, total पाँच जगह पे इन्होंने बोला हुआ है यूटिलाइजेशन, कहां कहां यूटिलाइजेशन करना है, पाँच जगह बोला हुआ है। नंबर वन, नंबर वन आप बोनस शेयर इशू कर सकते हो। Bonus share, sir bonus share का मतलब आपने शेयर होल्डर से एक्स्ट्रा पैसे लिए हैं ना, तो आप उसको फ्री में शेयर दे दो। फ्री में शेयर दोगे तो आपका खर्चा तो है, उस पैसे को आप सिक्योरिटी प्रीमियम में से यूज कर लेना। जैसे आप ये ध्यान दो, दस रुपए का था आपने बीस का बेचा, आ, या फिर दस का था आपने पच्चीस का बेचा, तो पंद्रह रुपए एक्स्ट्रा आपके पास पड़ा हुआ है, इसको खर्च करने के लिए बोनस शेयर के लिए यूज किया जा सकता है। नंबर दो, बाय बैक करने के लिए।
buyback of share, आपके शेयर्स को मैं खुद वापस खरीद लूँगा। मैंने अभी आपको दस में दे दिया और मेरा मन कर रहा है यार गलती से दे दिया, तो मैं आपके शेयर वापस खरीद सकता हूँ, हमारे पास अधिकार है, लेकिन छीन नहीं सकता। मैं बोलूँगा यार तू अपना शेयर बारह रुपए में दे दे मेरे को, मैंने तेरे को दस में बेचा था, अब मेरी कंपनी अच्छी चल रही है। तो आप अपनी इच्छा से अगर बेचते हो तो वैलिड है, अगर मैं बोलूँ कि तुम्हारे शेयर मैंने ले लिए हैं तो वैलिड। तो मैं जो आपको एक्स्ट्रा पैसे, मतलब जो पैसे वापस करूँगा उसके लिए मैं सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल कर सकता हूँ, क्योंकि वहाँ पे मेरे पास पैसा पड़ा हुआ रहेगा। तीसरा, रिडम्पशन या फिर right of, right of return of of secure, return off of preliminary expense या फिर अंडरराइटर कमीशन। ठीक है, राइट ऑफ प्रीलिमिनरी एक्सपेंस या फिर अंडरराइटर कमीशन। ये होता क्या है हम आगे चल के देखेंगे। प्रिलिमिनरी एक्सपेंस छोटे-मोटे खर्चे होते हैं, बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले के खर्चे होते हैं, और उसको अगर आप पेमेंट करना चाहते हो तो करना आपको, मतलब कि इस पैसे का इस्तेमाल कर सकते हो। नंबर चार, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर। अगर डिबेंचर को आप रिडीम यानी डिबेंचर होल्डर के भी अगर आपको पैसे देने हैं तो उसके लिए भी आप सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल कर सकते हो। नंबर पाँच, security premium paid to debenture holder या फिर प्रेफरेंस शेयर होल्डर, पीएसएच लिख दिया, प्रेफरेंस शेयर होल्डर। अब ऐसा हो सकता है कि मैंने आपको सौ रुपए का डिबेंचर इशू किया, तो लॉ बोलता है कि आपको सभी डिबेंचर होल्डर के पैसे एक समय के बाद वापस करना पड़ेगा। तो मुझे आपको वापस करना है, तो मैंने बोला चल यार मैं तेरे को एक सौ दस रुपए अब वापस कर दूँगा। तो इसका मतलब मैं तुम्हें जो वापसी कर रहा हूँ वो प्रीमियम के साथ वापसी कर रहा हूँ। तो जो यहाँ मेरा दस रुपए मेरे जेब से खर्चा हो रहा है प्रीमियम का, उसके लिए भी इस सिक्योरिटी प्रीमियम का यूटिलाइजेशन किया जा सकता है। और जो मैं सौ रुपए आपके पैसे वापसी कर रहा हूँ उसके लिए भी इसका वापसी के लिए यूटिलाइजेशन किया जा सकता है। सर केस टू की थोड़े टाइप है ना, क्या दो टाइप है ना? अंकित आपका मुझे डाउट समझ सर, आ, आपका एक क्वेश्चन आया कि बैलेंस शीट की बात अभी करेंगे, बैलेंस शीट पूरा होगा। पहले तो आप ये देखो utilization of the security premium या सिक्योरिटी प्रीमियम का कहाँ यूज करेंगे। और सिक्योरिटी प्रीमियम क्योंकि एक तरीके से एक्स्ट्रा पैसा है तो मान के चलो आपके ऊपर एक तरीके से ना ये लाइबिलिटी का काम करता है, इसलिए जर्नल एंट्री में से कहाँ दिखाएँगे हम, सॉरी लाइबिलिटी नहीं इनकम की तरह मान के चलो, ये आपके लिए रिजर्व या इनकम की तरह है, एक्स्ट्रा पैसा ले रहे हो ना उससे तो आपकी इनकम है, लाइबिलिटी देना तो है नहीं किसी को, तो आपकी इनकम की तरह काम करता है, तो इसलिए जनरल एंट्री में जब भी आएगा वो किस साइड में आएगा, हमारा क्रेडिट साइड में आ जाएगा। तो ये क्या था हमारा यूटिलाइजेशन ऑफ सिक्योरिटी प्रीमियम। कितने जगह हो सकता है, बायबैक के लिए हो सकता है, बोनस शेयर के लिए हो सकता है, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को रिटर्न ऑफ करने के लिए हो सकता है, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर के लिए हो सकता है, और security premium on payment of the redemption of debenture और प्रेफरेंस शेयर होल्डर के केस में, दोनों में ये हो सकता है हमारा। ठीक है, यहाँ तक बताइए कोई डाउट क्लियर है यहाँ तक? और आगे बढ़ा जाए? चलिए सर। आ, सर फिफ्थ पॉइंट एक बार बता दीजिए। फिफ्थ पॉइंट सिक्योरिटी प्रीमियम है। अब देखो समझो, जैसे कि मान लिया जाए आप ना, देखो मैं डिबेंचर है और डिबेंचर मैंने इशू किया आ, मान लो सौ रुपए का। अब इसको मैं वापस करूँगा तो वापस के लिए क्या होगा, रिडम्पशन करना, और वापस मैं इसको करूँगा एक सौ पांच रुपए। तो जो ये पांच रुपए आप एक्स्ट्रा दे रहे हो ना, जो पांच रुपए एक्स्ट्रा, इस एक्स्ट्रा पेमेंट को पेमेंट करने के लिए आप सिक्योरिटी प्रीमियम में जो आपने रिसीव किया था, अगर किया था तो उसका इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है ना। अगर नहीं है तो फिर तो आपको कहीं और प्रॉफिट एंड लॉस से इंतजाम करना पड़ेगा, नहीं तो नहीं। और ये जितने भी पॉइंट लिखवाए हैं सब आपस में अपने आप में एक चैप्टर है, चैप्टर भी करेंगे। बाय बैक ऑफ शेयर्स भी आपका चैप्टर है, बोनस शेयर भी चैप्टर है, और प्रिलिमिनरी और इसको तो अदर देन कैश में करेंगे, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर भी है, रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर भी है। तो ये सारे आपको चैप्टर, पहले तो सिर्फ ये पॉइंट है, आपको ये चैप्टर ही याद हो जाएँगे तो आपको ये याद ही नहीं करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये तो सारे आपके चैप्टर ही पढ़ने पड़ेंगे।
बोनस शेयर होता है फ्री का शेयर। जैसे होता क्या है जनरली कि अब कंपनी बहुत ज्यादा मुनाफा कमाती है, आपके पास पाँच शेयर, हम जब करेंगे ना तो बताएँगे आपके पास कितने शेयर है, पाँच शेयर। मैंने बोला चल यार तेरे को पाँच शेयर मैंने ऐसे ही दे दिया फ्री में, तेरे से पैसे वैसे नहीं लेंगे। तो भाई पाँच शेयर जब मैं आपको दे रहा हूँ कोई चीज फ्री में, तो मेरे जेब से तो नुकसान हो रहा है ना एक तरीके से। तो उस नुकसान की भरपाई के लिए हम सिक्योरिटी प्रीमियम से पैसा निकाल के कर लेंगे। ठीक है, तो मैं सोच रहा हूं कि मैं अगली क्लास के अंदर सिक्योरिटी प्रीमियम, और पहले सिक्योरिटी प्रीमियम कराने से पहले, क्योंकि कॉल्स इन एडवांस का थोड़ा सा लंबा टॉपिक हो जाएगा, और अगली क्लास है हमारी मंडे है ना, मंडे भी दो घंटे मुझे मिल जाते तो फिर ज़्यादा बेटर था, क्योंकि मंडे इसके बाद तो एक क्लास और है एफवाई की। चलो कोई बात नहीं, हम कोशिश करेंगे थोड़े कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा करने का। तो आपका एडवांस वाला हम कर लेंगे, ठीक है ना। इसॉप भी आएगा क्या? हाँ बिल्कुल इसॉप भी आएगा। तो एडवांस वाला, कॉल्स इन एडवांस वाले टॉपिक्स को खत्म करेंगे। कॉल्स इन एडवांस के टॉपिक को खत्म करने के बाद जैसे बुक के क्वेश्चंस मुझे कराने हैं, ये कहाँ गया, पंद्रह अगस्त कहाँ गया, ये देखिए पहला क्वेश्चन था, second calls in arrear, calls in advance है, तो जब तक नहीं कराऊँगा तो नहीं होगा। उसके बाद बैलेंस शीट भी बताना है, और फिर कुछ ऐसे बड़े-बड़े क्वेश्चंस भी आ जाएँगे थोड़े से, तो वो करेंगे। तो इसलिए अभी आपने क्या करना है, बहुत सिंपल सा बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, जितना कराया है सिर्फ इसको अच्छे से रिवाइज करिए, और माइंड में बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि भाई इसका ये है, इसका ये है। ठीक है, कोई डाउट? सर इंटरेस्ट भी करा दो। अच्छा इंटरेस्ट भी करा दे, अगली क्लास में एडवांस और एरियर का एक ही साथ लेके क्वेश्चन में करा दूँगा, इंटरेस्ट ड्यू का। सर ये पीडीएफ ऐड कर दो। हाँ ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा, बट थोड़ा सा आज टाइम दो, मैं वीडियो कंटेंट जैसे ही मूव करूँगा साथ के साथ मिल जाएगा। सर मेरे कॉलेज में फाइनेंशियल स्टेटमेंट शुरू हो गया है, तो मैं पुरानी वीडियो देख सकती हूँ क्या? बिल्कुल, मैं सारे जिन बच्चों के कॉलेज में स्टार्ट हो गए मैं पहले प्री रिकॉर्डेड आपको डाल दूँगा, जिनको जैसे जैसे देखना है देखते रहेंगे। लेकिन मैं डाउट सिर्फ लाइव वाले का लूँगा। आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट करोगे फिर बोलेगा सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट का डाउट बताओ मुझे, फिर ऐसे क्या होता है एक सिस्टमेटिक खराब हो जाता है फिर, और फिर बच्चे सोचते हैं यार सर हमारा रिप्लाई नहीं कर रहे, तो मैं उसके हिसाब से लेके चलूँगा। संडे बुक बता दूँगा आपको, इमेज में दिखा दूँगा बुक का संडे तक, ठीक है ना। तो वेरी वेरी गुड नाइट, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। इसका पीडीएफ ऐड कर दूँगा और कुछ देर के बाद ही, आधे से एक घंटे बाद ही आपको लाइव सेक्शन में ये पूरी की पूरी वीडियो दिख जाएगी। पहली वाली वीडियो जो लिया था ना हमने, इससे पहली वाली, वो तो आ भी गई होगी, आप देखोगे लाइव क्लास के अंदर तो।
चलिए बाकी आप सभी जो है, मैं सभी बच्चों को सजेस्ट करूँगा जितने बच्चे लाइव आ रहे हैं और जो बच्चे नहीं भी आ रहे हैं बाद में देखेंगे तो लाइव ले लेंगे तो आपका साथ के साथ हो जाएगा, नहीं तो फिर ये सब्जेक्ट मैंने पहले ही बोला है कि थोड़ा सा क्या बहुत बड़ा चैप्टर है, आपको साथ के साथ लेके चलना पड़ेगा। चलिए।